नमस्कार दोस्तों, India Potato Hindi पे आप सभी को दिल से स्वागत है। दोस्तों, पश्चिम बंगाल पे अगेती आलू का खुदाई चल रही है फिलहाल। धीरे धीरे से कई कई जगह पे और कई कुछ जगहों पे मेनली जोरदार ही चल रही है वर्तमान पे। दोस्तों, आज हम अगेती आलू का ग्राउंड रिपोर्ट करने इस वक्त आ चुके हैं पश्चिम बंगाल की बांकुड़ा जिले की कोतुलपुर इलाके की अंडर की, कोतुलपुर इलाके की अंडर की जो द्वारकेश्वर नदी की किनारे का जो इलाका है, इस इलाके में। तो यहाँ पे फ़िलहाल आप लोग देख पा रहे हैं कि अगेती आलू यानी पुखराज आलू का इस वक्त खुदाई चल रही है। तो मैं मेरा कैमरामैन राकेश को कैमरा देता हूँ। दादा इधर आइए।
बोलिए।
दादा आलू लेके आइए और देख लेते हैं आज आलू का क्या रेट बिक रहा है। दादा पहले अपना नाम बता दीजिए हमारे दर्शकों को।
कार्तिक पंडित है।
कार्तिक पंडित, किसान हैं आप।
हम्म। हाँ किसान है।
अच्छा इधर आओ। अगेती आलू का आज दादा क्या रेट बिक्री हो रही है?
पाँच सौ तीन तीस रुपये तीस हाँ।
पाँच सौ पाँच सौ पाँच सौ तीस रुपया एक पैकेट का।
हाँ एक पैकेट का लेबर खर्चा हमारा है।
अच्छा एक पैकेट पचास किलो का होता है, पचास किलो का।
हाँ एक हाँ।
इस दाम पे आप व्यापारी लोग को बिक्री करते हैं।
हाँ हाँ।
अच्छा आपका पुखराज आलू कितनी जमीनों पे आपने किया है इस, इस साल?
इस साल दस दस कट्ठा में चाष करता है।
दस काठा, थोड़ी कम जमीन है।
हाँ। हाँ थोड़ा कम ज़मीन है।
अच्छा आज 530 रुपया ये आपका किसान भाइयों का रेट है, आप इस दाम पे बिक देंगे व्यापारी लोग को।
हाँ। हाँ व्यापारी लोग का
अच्छा आज रेट क्या हाई की तरफ है या और भी डाउन हो गया?
आज रुपये है तीस रुपये का ये हाई होता है।
इधर चलिए, उधर चलिए। तीस रुपया हाई हुआ है।
हाँ हाँ।
ओके, इधर देखिए, आप खुदाई थोड़ी बाद में करेंगे, आप कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हम्म। हम्म हाँ बोलिए हाँ बोलिए।
तो आप बोलिए कि ये तो पीछे हम देख पा रहे हैं जो द्वारकेश्वर नदी है, ये किनारे पे तो पुखराज आलू का खेती बहुत धूमधाम से होता है, लेकिन अभी तक खुदाई क्यों नहीं शुरू हुआ दादा?
हाँ। ये सब बारिश बारिश है ये साल का ना बारिश ज़्यादा होता ही है।
ओके,
बारिश साल के माने ज़्यादा होता ही है आलू का माने क्या बोलता है ये माटी देकर हाँ, दाना भी छोटा होता है माटी दिया का पर के ना ये जो ये मिट्टी है ना ये मिट्टी बस जाता है।
दाना दाना भी छोटा हो गया है बहुत सा मेनली। हम्म हम्म थोड़ा आगे आओ, आगे आओ।
ये जो ये जब ये जो दाना होता ना ये मिट्टी ऐसे बस गए जाता है ना ये दाना बड़ा नहीं होता है।
तो जी हम्म अच्छा आ, मैंने तो देखा है जब बारिश हुआ था, मैंने आपकी ये दामोदर सॉरी द्वारकेश्वर नदी की जो किनारे की जो इलाका है, मैंने मैंने इन इलाके को विजिट किया था, तब देखा था कि पूरा ज़मीनें पूरा डूब गया था पानी के नीचे। तो ये आ, राकेश थोड़ा इधर आओ, एक बार हमारे दर्शकों को दिखाओ कि ये कोतुलपुर का आज का आज पाँच जनवरी 2024।
चौबीस शुक्रवार पे देख पा रहे हैं कि अगेती आलू का खुदाई चल रही है। जैसे ऐसे बढ़िया क्वालिटी आलू तो हर साल होती है, लेकिन बारिश के कारण ये छोटा, इससे भी और भी छोटा हो गया, इससे भी छोटा हो गया है।
हाँ हर साल होते हैं। ये ये अभी छोटा होता ना छोटा रहता ना ये ये ज़्यादा होता है ये होता है।
अच्छा।
ये जो आलू ये आलू होता ना ये ये होता है।
जी। अच्छा, मेनली बारिश के कारण ऐसी।
हाँ बारिश के कारण ये होता है।
अच्छा, उधर एक पौधे को खुद उठाइए ना, इधर एक, एक बार आ जाइए आप, देखते देख लेते हैं कि एक पौधे में कितना दाना होती है। एक अच्छी पौधे उठाइए, इधर से ही शुरू करते हैं। एक, एक ही। ओ my God, क्या दिख रहा है इस पे, तो एक भी आलू नहीं है। ये देखा,
ये देखिए
एक भी आलू नहीं है इस पे। इस, इसको थोड़ा उठाइए।
ये होती है। ये ये
ओ बाबा, ये तो पूरा फट गया, फट गया।
पूरा ये ये घुटघुट हाँ फट गया।
इधर, इधर एक और पौधा उठाइए, क्योंकि ये लोग सोचेंगे शायद मैं फेक वीडियो देखा रहा हूँ। लाइव देख लीजिए आप, उठाइए एक और भी उठाइए।
ये देखिए ये देखिए दिखा
ये तो एकदम छोटा है, इस पे तो नहीं था। दो, दो
यही दो, दो, दो होता है। ये गाछ के ये ये गाछ का ना चार आलू होता है से ज़्यादा होता है।
आ, ऐसा मेनली बारिश के कारण ही ऐसा, बारिश के कारण ऐसा हुआ है।
हाँ बारिश के कारण होता है।
अच्छा, आप इधर आइए, आप मुझे बताइए पैदावार कितना हो रहा है, निकल रहा है कितना पार काठे पे, काठा पे कितना पैकेट इस वक्त निकल रही है?
पाँच छः गो होता है।
पाँच हो, पिछले साल होता था, इस साल, इस साल कितना हो रहा है?
पाँच छः का होता है। हाँ अगले ये साल दो दो गो होता है।
दो होता है।
हाँ।
अच्छा, जैसे हम लोग देख पाते हैं बाहर पे, आप इधर आइए, बाहर पे ऐसा होता है कि अगर पैदावार कम है, फलन कम होता है तो दाम बढ़ता है। तो यहाँ पे ऐसा क्यों है, दाम इस वक्त क्यों नहीं बढ़ा है आलू का? क्या बोलेंगे आप, दाम क्या बढ़ছে ना, क्यों बढ़ नहीं रहा है?
इसे जो हिमघड़ में आलू रहा ना है वो आलू में व्यवसादार के ऐसा यूनियन होता है वो जा बोलेगा तब होता है।
अच्छा, हम्म हम्म। अच्छा, मेनली कोल्ड वाला आलू है, इसलिए ही आप लोगों को लगता है कि अगेती आलू का इस वक्त आप लोगों को सही दाम नहीं मिल रहा है।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ साइदन मिल
अच्छा, आ, ये सोच लीजिए एक, आप इधर रुकिए, अच्छा आओ इधर आओ। ये जो आलू वहाँ पे सोच लीजिए बस्ता में आप लोगों ने बंदी करके रखा है, एक पैकेट आलू के ऊपर एक्स्ट्रा और कितना खर्चा होती है, जैसे लेबर, लेबर का कितना पैसा लेते हैं लेबर लोग?
हम्म। एक गो एक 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 बकरी को एक बस्ते के एक बस्ता ले जाएगा पंद्रह रुपया खर्चा है।
इधर आइए, बोलिए बोलिए। हाँ अच्छा, एक पैकेट इधर आइए। हाँ, मतलब वो सोच लीजिए वो दादा जो है हमारा, सोच लीजिए वो लेबर साहब है, वो खुदाई करके आलू जमा करके एक बस्ता में रखेगा, उस बस्ता को ट्रैक्टर पे उठा देगा, उसके लिए वो लेगा पंद्रह रुपया एक पैकेट का।
हाँ। रखेगा। हाँ पंद्रह रुपया लेगा। हाँ।
अच्छा, अभी पैकेट का कितना प्राइस होती है उसके ऊपर पैकेट का?
बीस रुपया।
बीस रुपये नहीं, वो सिर्फ पैकेट का, मेरा मतलब है जो पैकेट, एक पैकेट, खाली पैकेट का क्या रेट है?
वो खाली एक खाली पैकेट का वो क्या होगा? वो सात रुपये दस रुपये ना आठ टका खूब जोर होगा।
दस टका, दस टका। अच्छा, दस रुपया मैं पकड़ लिया।
हाँ हाँ।
ओके, तो आपने जो पाँच सौ तीस रुपया आज बोला, ये जो पच्चीस रुपया करीब होती है, पंद्रह और दस पच्चीस, वो क्या वो पाँच सौ तीस के साथ ही जुड़े हैं या फिर वो अलग है?
ना এটা अलग है। ये जे ये दस रुपया बोला था ना वो दस रुपया काट लेगा।
हम्म हम्म
और और जो वो बोन बोलेगा ना ये पंद्रह रुपया वो पच्चीस रुपया काट लेगा।
हम्म। अच्छा, तो आ, हम्म हम्म हम्म
तीस रुपया दाम बोला था ना वो पाँच रुपये पाँच सौ पाँच रुपये का ये माने ये खेत मजूर में पाएगा।
पाएगा। अच्छा, वो साथ उसके साथ जुड़ा है।
हाँ हाँ जुड़ा है।
अच्छा, जब यहाँ पे मेनली ये द्वारकेश्वर नदी के किनारे जितना भी आपके इधर पुखराज आलू का खेती होता है, साथ साथ आप लोगों ने वो जो <coughs> रांगा आलू उसको भी, उसका मीठा आलू जो होता है उसका भी खेत खेती करते हैं, शाक आलू, शंखा की तरह जो आलू होता है उसका भी खेती करते हैं।
हम्म हम्म हाँ।
तो मेनली अगेती आलू यानी पुखराज, ये दिखाओ कितना अच्छा लगेगा शायद, मतलब ये देखने में भी अच्छा लगता है कि किसान भाई लोग खेती में खुदाई कर रहे हैं, लेकिन फिलहाल उनको दाम नहीं मिल रहा है क्योंकि पैदावार कम है। तो आप मुझे बताइए कि दादा कि पूरे जोड़तार उठने में अभी कितना दिन और लगेगा? अभी भी अभी भी पंद्रह दिन लगेगा।
अब पंद्रह दिन पंद्रह दिन लगेगा। हाँ
संक्रांति, संक्रांति थोड़ा इधर आइए, संक्रांति, मकर संक्रांति जो है, मकर संक्रांति तक करीब चला ही जाएगा।
संक हाँ। मकर संत के वो मकर संत के सब उठ जाएगा।
अच्छा, बोले बोले बोले
मकर संत के वो एक दिन अगले पहले उठ जाएगा।
उठ जाएगा।
हाँ।
ओके, इधर एक बार दिखाओ, मैं राकेश को अनुरोध करूंगा आप रुकिए इधर। <coughs> तो दोस्तों देखिए, कोतुलपुर इलाके में मैं इस वक्त आया हूँ, दामोदर द्वारकेश्वर नदी के किनारे जो एरिया है, यहाँ पे ये मेनली ज़मीनों पे बारिश के कारण बहुत सारा नुकसान हुआ था। तो नुकसान के रिजल्ट स्वरूप आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे बहुत सा कम पैदावार हुआ है। तो वो एक ज़मीन देख लीजिए, वहाँ उधर एक ज़मीन है, इस ज़मीन पे ज्योति आलू का खेती हुआ था पहले, बारिश के कारण वो ज़मीन पूरा डूब गया था, लेकिन फिलहाल वहाँ पे फिर से वो लोग आलू की बुआई कर रहे हैं। दादा एक बार इधर आइए, वो जो ज्योति आलू का जो गड़ा फिर से दोबारा गड़ाई हो रही है, आ, उनको करीब कितना रुपया खर्चा हो, हो रही होगी एक्स्ट्रा और
एक्स्ट्रा और होगा बीस हजार खर्चा होगा।
एक्स्ट्रा और बीस
बीस हजार खर्चा होगा।
सब मिला के।
सब मिला के लेबर के लेके सब के।
अच्छा, तो आप इस वक्त बोलिए कि आपका कोल्ड में आलू है या फिर आपने सभी बेच दिया था पहले?
पहले का कहूँगा ये क्या बोलिएगा व्यवसादार जा बोलेगा कोतुलपुर थाना में वो जैसा यूनियन होता है वो जा बोलेगा तब होगा।
आपका पर्सनल इस वक्त कोल में आलू नहीं है?
ये कौन ना आलू है।
आप, आपका आपका है?
ना आपका नहीं है।
आपका नहीं है, आपने बेच दिया। अपना नहीं, आपने तो बिक्री कर दिया।
ना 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 नहीं है।
अच्छा अच्छा, तो ज्योति आलू की खेती की है आपने? ज्योति आलू?
हाँ खेती आलू का ज्योति आलू लगाता है बारिश में ज़्यादा बारिश होता है गाछ पैदा होकर से यहाँ पर आता है सो का बोलेगा से जल में पानी में डूब गया सब छोड़ गया।
अच्छा, हमारे चैनल के माध्यम यूपी या फिर अदर स्टेट की जो भी दर्शक लोग ये वीडियो देख रहा है उनको आप कुछ कहना चाहेंगे? क्योंकि आप भी किसान हैं, आपको फसल का सही पैसा नहीं मिल रहा है, आप बंगाल के किसान हैं, अगेती आलू बेच के आपको नुकसान हो रहा है। यूपी का वहाँ पे भी अगेती आलू का खुदाई चल रही है वर्तमान पे, वहाँ पे भी किसानों का करीब सेम जैसा ही हालत है। क्या कहेंगे अपने जैसे किसान भाइयों को?
किसान भाई का क्या बोलता है हमारे तो हमारा नुकसान हो रहा है। हुआ का तो हमारा तो जा भी होता रहा हुआ है गया। किंतु लेकिन वहाँ पर यदि आलू आता है वही
एक ही जाओ, एक ही जाओ, बोलिए बोलिए,
वही किसान भी यदि माने खर्चा का मिल जाता है चाष खेती मालिक को जहाँ यदि नुकसान हमारा यदि ना ही होता है वह नुकसान जहाँ नहीं होता है हम तहाँ भाई बताता हूँ।
भालो अच्छा, आ, आपको क्या लगता है कि अगले कुछ दिनों पे आ, अगेती आलू यानी पुखराज आलू का भाव और बढ़ेगा या फिर और भी कम हो जाएगा? आपको क्या लगता है?
पुखराज आलू का या हमारे हमारा इलाका में पुखराज आलू नहीं बढ़ता है।
अभी और नहीं बढ़ेगा भाव आपको लगता है?
ना हाँ आपका लगता है।
आपको लगता है। ओके, thank you दादा, आप खुदाई कीजिए, मैं अपने दर्शकों के साथ थोड़ा बातचीत कर लेता हूँ। दोस्तों यही है वर्तमान स्थिति। आज कोतुलपुर किनारे पे, कोतुलपुर की जो दामोदर नदिया की जो किनारा का जो इलाका है, यहाँ पे मेनली किसान भाई लोग 530 रुपया प्रति पैकेट के हिसाब से व्यापारी लोगों को आलू बेच रहे हैं। दोस्तों आ, या हमारे यहाँ पे तो मंडी फंडी कुछ नहीं होता है कि आ, किसान लोग आ, आलू ज़मीन से डायरेक्ट उठा के ले जाएगा मंडी पे, वहाँ बोली लग के आलू का रेट फिक्स होगा, ऐसा तो हमारे इधर नहीं होता है। हमारे इधर तो सिर्फ और सिर्फ मेनली किसान लोग, व्यापारी लोगों को ही आलू बेच देते हैं, ठीक है। तो यही बात यह है, क्योंकि दोस्तों आप जैसे बहुत से लोग सोचते होंगे, कुछ कुछ लोग कमेंट भी लिखते हैं कि हम जैसे यूट्यूबर के लिए आलू का रेट नहीं बढ़ रहा है। दोस्तों आप लोग अगर सच में आलू व्यापारी है, सच में अगर आप आलू व्यापारी है तो आपको पता होगा कि कोई भी चीज़ का प्राइस फिक्स होता है उसका डिमांड और सप्लाई के ऊपर, साथ में उसका साइज भी इफेक्टेड रहते हैं। दोस्तों सोच लीजिए ये छोटा आलू है, इस छोटे छोटा जो आलू है, अब इधर इधर देखिए इसको और भी छोटा आलू है, क्या दाम मिलेगा इसको किसान भाइयों को?
और बात आती है दाम पे। हम जैसे यूट्यूबर को, हम जैसे न्यूज़ रिपोर्टर को मेनली दोषी करते हैं आप लोग कि हम जैसे यूट्यूबर के लिए कि आलू का प्राइस नहीं बढ़ रहा है। दोस्तों, इस पे हम क्या कर सकते हैं? हम तो वही करते हैं जो किसान भाई लोग सच में हमारा सामने जो होता है हम उसी को ही आप लोगों तक दिखाते हैं। और कोई भी चीज़, चाहे वो आलू हो, चाहे वो लहसुन हो, चाहे वो प्याज हो, किसी भी सब्जी हो, किसी भी फल हो, उसका रेट फिक्स होता है उसकी डिमांड और सप्लाई के ऊपर। कल आपको दिखाया था कोलकाता की फल बाजार का वीडियो, परसों दिन पे आप लोगों को दिखाया था कोले मार्केट का वीडियो। दोस्तों, यही हमारा काम है, इसको सच मानिए। ये जो वीडियो आपको दिखाया यही सच है। ये किसान भाइयों ने खुद अपनी ज़मीन को खोद के दिखाया कि यहाँ पे आलू का क्या स्थिति है, पौधे से क्या बोलूँ कि पौधे से आलू ही नहीं निकाल रहा है, ऐसा है वर्तमान स्थिति। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर कीजिए तूफान की गति पे सभी व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुपों में, क्योंकि India Potato Hindi जिस चैनल आप देख रहे हैं, India Potato Hindi चैनल ही एकमात्र चैनल है जो बंगाल से, सीधा बंगाल से ग्राउंड रिपोर्ट के साथ आप लोगों तक न्यूज़ पहुंचाते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को धूमधाम से शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियो बंगाल का, यूपी का भी हमने स्टार्ट किया है कल से, ऐसे ही वीडियो हर रोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास की बेल आइकन को क्लिक करके ऑल कर दीजिए। दोस्तों, कल किसी और जगह का ग्राउंड रिपोर्ट आप लोगों को दिखाएंगे, तब तक के लिए स्वस्थ रहना, मस्त रहना। जय हिंद, जय किसान।